वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पति ये दो शपथ पत्र कोर्ट में देते हैं तो पत्नी को मेंटेनेंस कभी भी नहीं देना पड़ेगा। जब पत्नी पति से अलग होती है तब पत्नी ये चाहती है कि उसे पति से मेंटेनेंस मिलना चाहिए, और पत्नी ये करती है कि पति की जो इनकम होती है उसे केस में बढ़ा चढ़ाकर दिखाती है। यहाँ पर कोर्ट के द्वारा पत्नी की बातों को सुनकर पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा दिया जाता है। पति अगर अपनी पत्नी को मेंटेनेंस नहीं देना चाहता, अगर पति को लगता है कि मेरी पत्नी गलत है, तो पति कोर्ट में दो शपथ पत्र पेश करे। पहला शपथ पत्र आता है आय का शपथ पत्र। इसमें पति और पत्नी दोनों को अपनी आय दिखानी पड़ती है, अपनी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ सब कुछ एफिडेविट के माध्यम से कोर्ट में रखना पड़ता है। पत्नी के द्वारा मेंटेनेंस केस करने पर पति के द्वारा कोर्ट में आय का शपथ पत्र पेश करके ये दिखाया जा सकता है कि पति की आय कितनी है। इसमें पति को अपनी आय बतानी है और जितने भी तमाम खर्चे हैं वो एफिडेविट के माध्यम से कोर्ट के सामने रखने हैं। दूसरा पत्नी का एफिडेविट, इसमें पत्नी की आय भी सामने आएगी। बहुत से मामलों में पत्नी अपनी एजुकेशन छुपा लेती है, साथ में पत्नी अगर जॉब करती है या फिर इनकम नहीं बताती तो इनकम एफिडेविट के जरिए ये बात कोर्ट के समक्ष आ जाएगी, जिससे मेंटेनेंस केस पर प्रभाव पड़ेगा। इसमें दूसरा शपथ पत्र आता है पत्नी की गलतियों का। अगर पति के पास पत्नी की गलतियों का सबूत नहीं है तो शपथ पत्र के माध्यम से पत्नी की गलतियों को कोर्ट में रखा जा सकता है। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।